जो शख्स जिसको अमेरिका पहले ही आतंकी घोषित कर चुका है, अब वो बड़े आतंकी संगठन को लीड करेगा। यानी जिम्मेदारी होगी कि Hezbollah को और मजबूत करे, नए तरीके से Hezbollah सामने आए और दुनिया के और देशों के लिए क्या इसके बाद वो और बड़ा खतरा पैदा कर सकता है। सफीद्दीन के नेतृत्व में इस रिपोर्ट में देखिए।
इजराइल का एक्शन, Iran का रिएक्शन, महाविनाश का संकट, विश्व पर खतरा विकट। खामनेई का डर, इजराइल का टारगेट बंकर। इजराइल ने बंकर में छिपे Hezbollah चीफ को बंकर समेत उड़ा दिया। इजरायली एयरफोर्स ने 80 टन बारूद नसरल्लाह के ठिकाने में झोंककर अपने दुश्मन को उसके बिल में ही दफन कर दिया। इजराइल ने नसरल्लाह को भयानक मौत देने के साथ ही अपने दुश्मनों के दिल में खौफ भर दिया है। खौफ भी ऐसा कि अब IDF के डर से Iran जैसे ताकतवर देश के सर्वोच्च नेता खामनेई भी भीगी बिल्ली बनकर बंकर में छिप गए हैं। सूत्रों के मुताबिक खामनेई को डर है कि हानिया, राइसी और नसरल्लाह की मौत के बाद अगला नंबर उसी का है, इसलिए ईरानी सेना ने खामनेई को किसी महफूज ठिकाने पर छिपा दिया है। Iran का यह डर लाजमी है क्योंकि नेतन्याहू ने नसरल्लाह की हत्या के बाद खुलेआम ऐलान कर दिया है कि इजराइल का कोई भी दुश्मन कहीं भी महफूज नहीं है।
והוא גם מקדם את השבת חטופינו בדרום. ככל שסינואר רואה שחיזבאללה כבר לא יבוא להצילו, כך גדלים הסיכויים להשבת חטופינו. אני מבקש להודות לצה"ל, לחיל האוויר, לאמ"ן, למוסד, לשב"כ, על ההישגים הכבירים, ולא רק אתמול. אזרחי ישראל, יש לנו הישגים גדולים, אבל המלאכה עדיין לא הושלמה.
बेशक इजराइल नसरल्लाह की मौत को बड़ी कामयाबी के तौर पर देख रहा है, लेकिन अमेरिका तक यह जानता है कि यह तो सिर्फ दुनिया में महातबाही की शुरुआत है, जिसके अगले पन्ने पर महातबाही की स्क्रिप्ट अब खामनेई लिखेंगे और इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। पिछले 24 घंटों के अंदर यमन, इराक और लेबनान ने जिस तरह से इजराइल पर रॉकेट दागे हैं, खुद नेतन्याहू को भी खतरे का एहसास हो गया होगा। खामनेई ने तमाम खतरे के बावजूद कह दिया है कि Iran नसरल्लाह की मौत का बदला इजराइल से लेकर रहेगा। नसरल्लाह की मौत से बौखलाए Iran का आगे का इरादा क्या है, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि Iran ने इजराइल को मुंहतोड़ जवाब देने से पहले अपने एयर डिफेंस सिस्टम को भी एक्टिव कर दिया है।
और इजरायल पर चढ़ाई की तैयारी का बिगुल फूंकते हुए अपने सैनिकों को सीरिया और लेबनान की तरफ कूच करने की आखिरी तैयारी में जुट गया है। Iran आने वाले कुछ दिनों में लेबनान और सीरिया में अपने सैनिकों को भेजेगा। रजिस्ट्रेशन के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है और बहुत जल्द इन क्षेत्रों में सैनिकों को तैनात करने की इजाजत मिल जाएगी। हम इजरायल से लड़ाई के लिए 1981 की तरह ही लेबनान में सेना भेज सकते हैं। हालांकि Iran को भी पता है कि इजरायल बेवजह शोर नहीं मचाता। वो पहले दुश्मनों का सफाया करता है, फिर वो अपने दुश्मनों की मौत की जिम्मेदारी लेता है। यही वजह है कि Iran की शह पर भले ही यमन, इराक और लेबनान लगातार इजरायल पर बम बरसा रहे हों, लेकिन नेतन्याहू चुप हैं और उनकी यही चुप्पी पूरी दुनिया को दहला रही है। Bureau report, Republic Bharat.
तो नसरल्लाह के चचेरे भाई सफीद्दीन को अब Hezbollah की कमांड दे दी गई है। इस पर बातचीत के लिए मेहमान हमारे साथ रक्षा विशेषज्ञ जुड़े हुए colonel Shailendra Singh, group captain UK Debnath हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ग्रुप कैप्टन देवनाथ, आपसे समझना चाहूंगी, सफीद्दीन को जिम्मेदारी दी गई है, अब आगे क्या?
जी हाँ, ये समझना पड़ेगा कि सफीद्दीन को जैसे ही कमांड मिली है तो उसके सामने अब सबसे बड़ी समस्या ये है कि Hezbollah का जो गिरता हुआ मनोबल है उसको कैसे ऊपर उठाए। दूसरी जिम्मेवारी और चैलेंज उसके लिए है कि Hezbollah का जो बचा खुचा वेपन सिस्टम है, रॉकेट सिस्टम्स, मिसाइल्स है, वो कहाँ कहाँ क्या क्या इन्वेंट्री बची है, उसको अब किस तरह से इसराइल के एयर अटैक से बचा के रखे। तीसरी और सबसे बड़ी जिम्मेवारी उसकी ये है कि आयतुल्लाह खुमैनी से जो आदेश आ रहे हैं, पेजेश्कियन से जो आदेश आ रहे हैं, उन आदेशों को कैसे ज़मीन पर इंप्लीमेंट करे। उसके लिए सबसे बड़ा खतरनाक समस्या ये है कि अगर वो अपने छुपे हुए बिल से बाहर निकला तो तुरंत इजराइल की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनको पता लग जाएगा। मोसाद, शिनबेत और जो इजराइल की सबसे बड़ी चीज़ है सिग्नल इंटेलिजेंस, वो उसको ढूंढ निकालेगी और शायद महज अगले कुछ घंटे के अंदर इजराइल की IDF उसको भी खत्म कर देगी। तो स्वयं को जिंदा रखना अभी उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज होगा।
मैं कर्नल शैलेंद्र सर आपसे समझना चाहता हूं अभी, क्योंकि एक बड़ा चैलेंज है कि Hezbollah खत्म ना हो जाए, जो लड़ाके हैं उनके बीच में जिस तरीके से हालत होगी, क्योंकि जिनका बॉस ही मर गया हो, जिसका नायक मर गया हो जिस सेना का, उसका क्या हाल होता है। पहले होता था कि अगर राजा जो है गिरफ्तार हो गया तो पूरी सेना जो है वो हथियार डाल देती थी। ये सबसे बड़ा चैलेंज है इस वक्त Hezbollah के सामने। एक तस्वीर हमारी टीम आपको लगातार दिखा रही है स्क्रीन पर, खामनेई से मिल रहा है, खामनेई से मिल रहा है, यानी कोशिश होगी ये बताने की कहीं ना कहीं Hezbollah की कि अब जो हम कमांडर खड़ा कर रहे हैं सैफुद्दीन, वो भी नसरल्लाह के लेवल का, और इसलिए उसके भाई को कमान दी जा रही है।
जय हिंद, नमस्कार। बात लेवल की नहीं है, बात इस समय काडर के विश्वास की है।
हाँ,
काडर किस में विश्वास करता है? Hezbollah का जो लोअर काडर है वो यूज्ड टू रहा है कि यस, नसरल्लाह टाइप का आदमी, उसके वो नेचर को जानते थे, उसके काम करने के तरीके को जानते थे, उसके एग्रेशन को जानते थे, उसकी इसराइल के लिए हेट्रेड को जानते थे। और सबसे बड़ी बात, over a period of time एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग था। वो कॉन्फिडेंस इस समय Hezbollah में शेकन अप जरूर है, टूटा हुआ जरूर है, उसमें क्रैक जरूर आए हैं। क्योंकि जब आपका टॉप, क्योंकि देखिए कोई भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन एक नॉर्मल आर्मी की तरह फंक्शन नहीं करती, वो एक वन मैन डिक्टेटरिज्म की तरह भी काम कर रही होती है। सब कुछ वो अपने पास रखता है, सारी फैसिलिटी अपने पास, सारे स्ट्रैटेजिक डिसीजन अपने पास, सारी स्ट्रैटेजिक थिंकिंग अपने पास, कहाँ से क्या आना है, कहाँ क्या जाना है, वो एक बहुत ही लिमिटेड कोटरी को पता होता है, इसके अलावा लोगों को नहीं पता होता। सो आज जब आप नया एक कमांडर देखते हैं, ये कमांडर कौन था कल तक, आप मुझे बता दीजिए, किसको याद है ये नाम? ना केवल नाम, मैं तो कह रहा हूं आप Hezbollah में पता करा के मुझे बता दीजिए कि चार लोग अगर ये बोल पाए कि श्रीमान जी कौन थे। सो सबसे बड़ी बात आती है कॉन्फिडेंस की। दूसरा, इससे भी बड़ा जो चैलेंज होगा वो होगा उसकी अपनी पर्सनल सेफ्टी।
जी
जिंदा रहोगे तभी तो आगे कुछ कर पाओगे।
ठीक है
यहाँ तो Iran के खमैनी साहब भगते फिर रहे हैं एक सेफ हाउस में कि कहीं मुझे ही कुछ ना हो जाए। ये नए वाले श्रीमान जी क्या कर लेंगे आपके लिए?
सर, इस पर और बात करेंगे आगे। इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, Hezbollah के खिलाफ IDF का एक्शन जारी है। दक्षिणी लेबनान में लड़ाकू विमानों से हमला किया गया है। IDF ने आतंकी ठिकानों पर बम बरसाए हैं, हथियार डिपो पर भी बम बरसाए गए हैं और यहां तक कि जो छिपने के ठिकाने हैं Hezbollah के आतंकियों के, वहां पर भी बम बरसाए गए हैं। कुछ तस्वीरें सामने आई हैं उस जगह की जहां पर ये हमले किए गए हैं, क्योंकि एयर स्ट्राइक कब से नहीं, पिछले करीब 15 दिनों से लगातार जारी है और इसी एयर स्ट्राइक में इसराइल को बड़ी कामयाबी मिली जिसमें नसरल्लाह को मार गिराया गया है, लेकिन उसके 24 घंटे के भीतर ही उसके चचेरे भाई साफेद्दीन को जिम्मेदारी दे दी गई है। लेकिन ग्रुप कैप्टन देवनाथ, इन हमलों से एक बात तो साफ है, मैं समझूंगी आपसे, लेकिन इस बीच चार तस्वीरें दिखा देते हैं। ये चार तस्वीरें हैं, निपट गया नसरल्लाह, यानी नसरल्लाह का खत्म।